नमस्ते, मैं हूँ आचार्य प्रतिष्ठा। भाव और भाव जगत का प्रभाव हमारे सिर्फ मेंटल हेल्थ पर ही नहीं पड़ता, हमारे फिजिकल हेल्थ पर भी पड़ता है। भाव एक बहुत ही अहम रोल प्ले करता है हमारे जीवन में और इसीलिए ये बहुत आवश्यक है कि हमारे जीवन में इमोशनल बैलेंस बना रहे। हम बहुत ज़्यादा क्रोधित हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। अति सर्वत्र वर्जयेत, अति किसी भी चीज़ की नहीं होनी चाहिए और किसी भी भाव की भी नहीं होनी चाहिए। समत्वम योग उच्यते, हम किस प्रकार से समान अवस्था को प्राप्त करें, हर परिस्थिति में सम रह सकें, यही तो योग हमें सिखाता है। इमोशनल बैलेंस को आप कैसे मेंटेन कर सकते हैं, इमोशनली आप कैसे बैलेंस्ड रह सकते हैं, उसके लिए आपको कौन से योगाभ्यास करने हैं ये मैं आज आपको बताऊंगी। एक बहुत ही आसान सी भारत योग की क्रिया जिसका यदि आप नियमित अभ्यास करते हैं तो आपके लाइफ का इमोशनल बैलेंस बना रह सकता है। जानेंगे इस क्रिया को, लेकिन उससे पहले आज का योग विचार। भाव जीवन में बहुत महत्वपूर्ण है और ये बहुत आवश्यक है कि आप अपने भाव को, अपने इमोशंस को ऑब्जर्व करें। मोस्ट ऑफ the time हम अननोइंगली इमोशंस और एक्सप्रेशंस क्रिएट करते हैं। Once we start doing it consciously तो हमारे भाव बेहतर होते चले जाते हैं। आइए जानते हैं आसान सी भारत योग की क्रिया जो आपको देगी इमोशनल बैलेंस। गुप्त पद्मासन के लिए हम कमर को सीधा रख के बैठेंगे और फिर पद्मासन की स्थिति में आ जाएंगे। पद्मासन की स्थिति में आकर के हाथों का सहारा लेते हुए आसन लगे लगे आप अपने पेट के बल लेट जाएंगे और फिर गुप्त हो गया पद्मासन, नज़र ही नहीं आ रहा, और फिर कमर की तरफ अपने हाथों को ले जा करके नमस्ते की पोजीशन में आ जाना। बहुत ही कंफर्टेबल पोस्चर है, यथा सामर्थ्य इसमें रुकना। जब लगे कि अब हम और देर नहीं रुक पा रहे, नॉर्मल ब्रीदिंग एकदम, और फिर हाथों को वापस ले आना। फिर इसी प्रकार से वापस हाथों का सहारा लेकर के पद्मासन की स्थिति में आ जाना। प्रयत्न शैथिल्यम, शरीर को ढीला छोड़ देना। दो से तीन बार आप इसका अभ्यास कर सकते हैं। जीवन में इमोशनल बैलेंस पाने के लिए आप गुप्त पद्मासन का तो अभ्यास करें ही, यथा नाम तथा गुणा पद्मासन है पर वो भी गुप्त है। लेकिन साथ में जितना हो सके स्वाध्याय करें, क्योंकि स्वाध्याय योग का एक अभिन्न अंग है। जितना हो सके आप अच्छे विचारों का मनन करें, अच्छे विचारों का चिंतन करें और सत्संग करें, यानी सत्संगति, अच्छे संग के साथ रहें, ये बहुत आवश्यक है। और अगर आप स्वस्थ रहना चाहते हैं तो नियमित रूप से हमारा कार्यक्रम ज़रूर देखते रहें।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.